उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में तमाम राजनीतिक दल अपने लोक लुभावने वादों के साथ एक बार फिर चुनावी मैदान में है। राजनीति में कहा जाता है कि सबसे जरूरी चीज जिसे देखकर पब्लिक उम्मीदवार को वोट करती है वो है छवि। तमाम पार्टी के नेता चुनाव के दौरान अपनी छवि चमकाने का कोई मौका नहीं चूकते। छवि के जरिए जनता को लुभाने के लिए नेता अपनी पढ़ाई लिखाई और शैक्षणिक योग्यता का भी खूब सहारा लेते हैं। आज हम आपको बताएंगे यूपी के उन दिग्गज चेहरों की शैक्षणिक योग्यता के बारे में जो आने वाले वक्त में यूपी की बागडोर संभाल सकते हैं। गोरखनाथ मंदिर के महंत योगी आदित्यनाथ ने संन्यास लेने से पहले एमएससी तक की शिक्षा ली थी। 5 जून 1972 को उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले के यमकेश्वर तहसील के पंचूर गांव में पैदा हुए अजय सिंह बिष्ट यानी योगी आदित्यनाथ ने साल 1977 में टिहरी गढ़वाल से स्कूली शिक्षा ली। 1987 में 10वीं की परीक्षा पास करने के बाद साल 1989 में उन्होंने ऋषिकेश के श्री भरत मंदिर इंटरमीडिएट कॉलेज से उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की 12वीं की परीक्षा पास की। 1992 में गणित से बीएससी करने के लिए योगी आदित्यनाथ ने गढ़वाल के हेमवती नंदन बहुगुणा यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया और फिर इसके बाद गोरखपुर मंदिर के तत्कालीन महंत अवैद्यनाथ के संपर्क में आए। इसके बाद उन्होंने 1994 में संन्यास की दीक्षा लेकर सांसारिक जीवन को त्याग दिया। साल 1998 में योगी आदित्यनाथ पहली बार गोरखपुर लोकसभा सीट से सांसद बने और साल 2017 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की गद्दी पर पहुंचे। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav को राजनीति विरासत में मिली। 1 जुलाई 1973 को पैदा हुए akhilesh yadav की प्रारंभिक पढ़ाई चाचा शिवपाल यादव की देखरेख में इटावा के सेंट मैरी स्कूल में हुई। इसके आगे की पढ़ाई akhilesh yadav ने राजस्थान के धौलपुर मिलिट्री स्कूल से की। जिस वक्त akhilesh yadav धौलपुर में पढ़ रहे थे उस समय मुलायम सिंह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। मिलिट्री स्कूल से 12वीं की परीक्षा पास कर akhilesh yadav ने मैसूर में एक यूनिवर्सिटी से सिविल एनवायरमेंटल टेक्नोलॉजी में इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की। इसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए akhilesh yadav सिडनी चले गए, जहां से उन्होंने एनवायरमेंटल टेक्नोलॉजी में ही मास्टर्स डिग्री हासिल की। ऐसा कहा जाता है कि पूर्व सांसद अमर सिंह की सरपरस्ती में akhilesh yadav ने ऑस्ट्रेलिया में अपनी शिक्षा पूरी की।
देश और यूपी की सियासत में बहनजी के नाम से मशहूर मायावती 4 बार देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश की बागडोर अपने हाथों में संभाल चुकी हैं। यूपी के गौतम बुद्ध नगर जिले के बादलपुर गांव से ताल्लुक रखने वाली मायावती का जन्म 15 जनवरी 1956 को दिल्ली में हुआ था। मायावती के पिता दिल्ली में डाक विभाग के कर्मचारी थे। इस वजह से उनकी प्रारंभिक शिक्षा दिल्ली से ही हुई। बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कांशीराम के साथ दलित समाज में नई चेतना की मिसाल मानी जाने वाली मायावती ने साल 1975 में दिल्ली यूनिवर्सिटी के कालिंदी कॉलेज से ग्रेजुएशन किया। इसके बाद साल 1976 में मायावती ने मेरठ यूनिवर्सिटी से बीएड की डिग्री ली। 1983 में मायावती फिर वापस दिल्ली यूनिवर्सिटी पहुंची, जहां से उन्होंने एलएलबी की पढ़ाई की। उसी दौरान वो दलित आंदोलन की अगुवाई कर रहे कांशीराम के संपर्क में आई और साल 1984 में बसपा की स्थापना के साथ उससे जुड़ गई। मायावती साल 1995 में पहली बार यूपी की मुख्यमंत्री बनी। इसके बाद 1997, 2002 और 2007 में तो पूर्ण बहुमत की सरकार बना मायावती मुख्यमंत्री की गद्दी पर बैठी। उत्तर प्रदेश चुनाव में कांग्रेस का चेहरा और पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी का जन्म 12 जनवरी 1972 को हुआ था। जिस वक्त प्रियंका गांधी का जन्म हुआ उस वक्त उनकी दादी इंदिरा गांधी देश की प्रधानमंत्री थीं। प्रियंका गांधी की प्रारंभिक पढ़ाई दिल्ली के मॉडर्न स्कूल से हुई। कहते हैं कि साल 1984 में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या के बाद प्रियंका की पढ़ाई कुछ समय के लिए प्रभावित हुई थी, लेकिन बाद में देश की बागडोर संभालने वाले प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने प्रियंका गांधी और राहुल गांधी की शिक्षा को फिर से सुचारू रूप से शुरू करवाया। इसके बाद प्रियंका गांधी ने दिल्ली यूनिवर्सिटी के जीसस एंड मैरी कॉलेज से साइकोलॉजी में ग्रेजुएशन की डिग्री ली। 1999 से उत्तर प्रदेश की राजनीति में सक्रिय प्रियंका शुरुआत में गांधी परिवार का गढ़ माने जाने वाले अमेठी और रायबरेली लोकसभा सीट पर खासी सक्रिय थी, लेकिन अब वह पार्टी के लिए पूरे यूपी की जिम्मेदारी संभाल रही हैं। इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम ताज़ा तरीन खबरों के लिए LokmatHindi को सब्सक्राइब करें। अगर यह वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करना न भूलें।